नमस्कार आप देख रहे हैं सच के साथ इंडिया समाचार समस्ति पूर के बहिराच चौर के पानी में मिला दरोगर शमेद दो ही वक्त का शोव खबर समस्ति पूर से है जिले के उजियारपूर थाना छेट अंतरगत बहिराच चौर एन एच अपथाईस किनारे पानी में तेर्टेवे मारोती सुचकी की स्विफ डिजार मिली कार में एक दरोगा शमेर दो लोगों का शोव मिला दोनों सव उजियारपूर थाना छेट के एन एच अटाईस पर वहिराच चौर में मिली मिली जानकारी के अनुसार कुछ लोगों ने वहिराच चौर में लगे पानी में एक कार को देखा या सुचना आसपास के इलाके में जगल में आग की तरह फैर गई और देखते ही देखते मौके पर ग्रामीरों की भीड जुट गई पूरे मामले की सूचना अस्थानी ये लोगों ने इसकी सूचना उजियारपुर ठाने को दिया सुचना के बाद थाना अध्याच घटना स्थाल पर पहुंच कर जाज परताल में चुट गई वही घंटों कड़ी मसकत के बाद एक क्रेन की मदद से कार को पानी के अंदर से बाहर निकाला गया इसमें एक इवक शोव बरामद हुआ वही आस पास तलासी के दारान एक अन्य पुलिश का सौभी बरामद किया गया एक मेर्टक की पहचान मुंगेर जिला में कार्य दरोगा शिवेंद पासवान के रूप में हुई या मुझफ़पुर जिले के खुटने थाना छेदर के कैमा गाउं का स्थाई निवासी है वही दूसरे मिर्टक के शोकी पहचान की कोसिस की जा रही है इधर पारी से बरामद कार्स व्डिजायर जिसके नंबर प्लेट पर पुलिस विभाग का लोगो लगा हुआ है पुलिश ने कार्य की तलासी में उनके अंदर से एक पिश्टल भी बरामद किया जो संभता सरकारी ब पासवान की रूप में हुए है दूसरे सो की पहचान के लिए मुंगेर जिला मुठ पुलिश और मिर्टक की घर से संपर्क किया जा रहा है पुलिश कार के अंदर कोई और नहीं था कि नहीं इसके लिए चौर में तलाश्य भियान चल रही हाला कि कॉर्च चौर के पानी भ पानी में जो एचौर में पच्यादिक रहएगाडी का इसके बाद प्रीश वर आया गया और यहां से पर दूसरे का इसमें दो लोगों का सो फिला है इसमें पाचान में पुन्नी कराने वाले है जमाल कुछाना में पतस्कार रहा है इसमें प्राइबर है इसके बाद सभी लोगों को बोला गया है उसके बाद सभी लोग को बोला गया है उसके बाद एकलास निकला है आप हम एक युवास मास से भी हुए अरजुन कुमार